Hey guys, so today we will discuss about deconstruction, जो कि एक modern philosophical school of thought था और ये स्ट्रक्चरलिज्म के रिस्पॉन्स में देखा गया था। आज हम अपनी वीडियो में इसको कवर करेंगे। सबसे पहले Deconstruction का मतलब क्या होता है, तो Deconstruction का मतलब है किसी भी टेक्स्ट की क्लोज रीडिंग की जाए इस तरीके से कि बहुत सारी कॉन्ट्रडिक्शन निकल कर आए, बहुत सारी ऐसी मीनिंग्स निकल कर आए जो एक यूनिफाइड ना हो, बल्कि उसमें बहुत सारे मीनिंग्स हम उसमें ऐड कर सकते हैं। ये होता है Deconstruction का मतलब। और अगर हम Deconstruction वर्ड के हिसाब से देखें तो डी और कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन होता है किसी चीज़ को बनाना और Deconstruction होता है उसे तोड़कर, उसे ब्रेक डाउन करके उसे दोबारा से कंस्ट्रक्ट करना। जैसे कि ये एक टेक्निक भी थी किसी भी चीज़ को पढ़ने के लिए, जिसे जैक्स Derrida और पॉल डी मैन ने स्टार्ट किया था, डेवलप किया था। तो जो जैक्स Derrida हैं उनके ही वर्क में इस चीज़ को देखा गया था और जो Derrida थे उन्होंने इस वर्ड को, Deconstruction को, जो एक वर्ड है जो इन्होंने कॉइन आउट किया था, ये कहीं ना कहीं हमें पता है कि इन्होंने ये बोरो किया था मार्टिन हेडेगर के वर्ड से। तो आज की हम वीडियो में इसे कवर करेंगे और देखेंगे कि कैसे इस, इस चीज़ को डेवलप किया गया। तो मार्टिन हेडेगर का एक टर्म था, एक कंसेप्ट था डिस्ट्रक्टिव रिट्रीव। तो उसके बाद इन्होंने अपना उसे पढ़ा और उसके बाद इन्होंने अपनी टर्म कॉइन आउट करी Deconstruction. तो स्टार्ट करते हैं और पढ़ के देखते हैं कि इसमें क्या-क्या होता है। तो Derrida बोलते हैं कि जो वेस्टर्न कल्चर है, वेस्टर्न कल्चर के जो लोग हैं वो अपने थॉट्स को हमेशा एक अपोजिशन के तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। हम हमेशा ही एक बाइनरी अपोजिशन होती है उसमें। बाइनरी अपोजिशन का मतलब होता है कि आप एक को डिफाइन कर रहे हो अदर के साथ, कि अगर आप ब्लैक यूज़ कर रहे हो तो डेफिनेटली आप वाइट यूज़ कर रहे हो, मतलब कि ब्लैक और वाइट किसी की प्रेजेंस है तो एब्सेंस होगी, कॉज है तो इफ़ेक्ट होगा। तो इस तरीके से ये कहते हैं कि ये जो टर्म थी, ये जो तरीका था अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने का, ये एंशिएंट ग्रीक टाइम से ही चला आ रहा था कि वेस्टर्न कल्चर के लोग अपने आप को इसी तरीके से एक्सप्रेस कर रहे थे। तो इन्होंने कहा कि ये जो थॉट है Deconstruction का, Derrida इसे बोलते हैं बाइनरी अपोजिशन, कि जो बाइनरी अपोजिशन के बीच में जो बाउंड्री है इसे इरेज करने का काम करेगा ये जो हमारा Deconstruction है। ये जो Deconstruction है ये इस बाइनरी को, ये जो बाउंड्री है इन दोनों के बीच में, कि ब्लैक और वाइट के बीच में एक लाइन है, प्रेजेंस और एब्सेंस के बीच में एक पावरफुल है एक वीक है, तो इन दोनों के बीच में जो बाउंड्री है इसे इरेज किया जाएगा इससे। और इसका एम था वेस्टर्न लॉजिक को क्रिटिसाइज़ करना। उन्होंने स्ट्रक्चरलिज्म को, जो स्ट्रक्चरलिस्ट एक मूवमेंट था स्ट्रक्चरलिज्म, उसे रिजेक्ट किया, जो कि ये बोलता था कि टेक्स्ट का एक मीनिंग होता है, लेकिन Deconstruction ये बोलता है कि किसी भी वर्क को इस तरीके से देखा जाता है, वो इस तरीके से होता है कि उसका कोई भी एक यूनिफाइड मतलब नहीं होता है, कि कोई एक यूनिफाइड मतलब निकल जाए और वहाँ पर आकर जो रीडर हैं वो रुक जाए कि हाँ ये अब इसका फाइनल मीनिंग है।
तो ये कहीं ना कहीं रिजेक्ट करता है कि कोई लिटरेचर का वर्क होगा तो उसमें जो बिगनिंग होगी, मिडल होगी, एंड होगी। ऐसा बोला जाता था कि कोई भी एक वर्क है तो उसमें ये सारे फीचर होने चाहिए कि वो स्टार्ट हो, उसके प्लॉट में स्टार्टिंग हो, मिडल हो, एंड हो, और एक ही तरीके से लिखा गया कोई वर्क हो। लेकिन ये जो डीकंस्ट्रक्शन है ये इन सभी चीज़ों को रिजेक्ट कर देता है कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई भी वर्क है वो इसी तरीके से लिखा जाए, लिखने के बहुत सारे तरीके और भी होते हैं। तो वो कहते हैं कि जो ये डिकंस्ट्रक्टिव रीडिंग है इससे हम किसी भी टेक्स्ट की बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ को पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं, और जो रीडर है वो किसी भी एक मीनिंग पर नहीं रुकता है क्योंकि वो एक मीनिंग उसका परमानेंट मीनिंग नहीं होती है। टेक्स्ट जो डिकंस्ट्रक्शन जो था, ये जो मूवमेंट था, इसमें जो Derrida ने बताया है तो इसमें इनका मेन पर्पस होता था कि जो नेगलेक्टेड कॉर्नर्स होते हैं किसी भी टेक्स्ट के उन पर अटेंशन दिया जाए, और जो कॉन्ट्रडिक्शन है कि अगर कोई वर्क है उसमें बहुत सारी चीज़ें सेमनेस में हो रही हैं तो उसको देखा जाए कि अगर हम बात करें वेटिंग फॉर गोडो की, तो वेटिंग फॉर गोडोट में सब कुछ बिल्कुल सेम रहता है, उसका फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट से बिल्कुल सिमिलर है, सिर्फ कुछ चीज़ें चेंज होती हैं। तो ये जो सेमनेस है इसकी क्लोज रीडिंग की जाए, हम इसको पढ़ के देखें। तो इस बारे में इन्होंने कहा था डीकंस्ट्रक्शन का। अब आपको एक रफली आइडिया होगा कि डीकंस्ट्रक्शन होता क्या है। इसे दोबारा से पढ़ के देखते हैं कि जैसे कि अगर आपने कोई बिल्डिंग देखी, अब वो कंस्ट्रक्ट हो चुकी है, अब आपको नहीं पता कि कंस्ट्रक्शन के टाइम पे इस बिल्डिंग में क्या-क्या लगा था, क्योंकि अब वो एज अ होल एक बिल्डिंग है। ये हो गया कंस्ट्रक्शन। अगर हम डीकंस्ट्रक्शन की बात करें तो आप उसको तोड़ेंगे उस बिल्डिंग को, तो आपको पता चलेगा कि उसमें क्या-क्या यूज़ हो रखा है। उसमें ब्रिक्स हैं, उसमें सीमेंट है, सैंड है, पिलर्स हैं। तो ये सारी चीज़ें उसका क्या काम कर रही हैं, ये सारी चीज़ें वो हैं जो हमें दिखाई नहीं दे रही हैं, लेकिन जब हम उसे ब्रेक डाउन करेंगे और दोबारा से कंस्ट्रक्ट करेंगे तब हमें पता चलेगा कि उसके अंदर क्या क्या है। तो इसीलिए इन्होंने इस टेक्निक से इन्होंने कहा कि डिकंस्ट्रक्शन है, किसी भी टेक्स्ट को इस तरीके से पढ़ा जाए, उसका ब्रेक डाउन कर दिया जाए कि हमें वो सारी चीज़ें पता चलें, वो सारे मीनिंग्स निकल कर आएँ जो कि हमें फर्स्ट, फर्स्ट व्यू पे हमारे साथ सामने नहीं आती हैं। तो जैसे कि आपको पता हो कि होगा कि जो Derrida है वो फ्रेंच फिलोसोफर थे, तो इनका एक वर्क है ऑफ grammatology जो कि फ्रेंच में ही लिखी गई थी, जिसे बाद में गायत्री चक्रवर्ती स्पिवाक ने ट्रांसलेट किया था। तो उस वर्क में इन्होंने डीकंस्ट्रक्शन के बारे में बात करी हुई है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हुई थी डीकंस्ट्रक्शन के साथ, जब ये सबसे पहले सामने आई, ये, ये जो थॉट था ये सामने आया, ये टेक्निक सामने आई, तो यूएस में इसको गलत तरीके से इंटरप्रेट कर लिया गया। इसे जो रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी है जो रीडर पर बेस करती है, इसे उससे जोड़ कर देखा गया।
कि जो रीडर पर बेस होगी। और जो यूरोप है, यहाँ पर यूरोप में इसे स्ट्रक्चरलिज्म के साथ जोड़कर देखा गया कि जो स्ट्रक्चरलिज्म था ये इसके रिस्पॉन्स में स्टार्ट हुई थी और इसे पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म बोल दिया गया। आगे वो बोलते हैं कि बहुत से स्कॉलर्स हैं जिन्होंने और क्रिटिक्स भी हैं बहुत सारे जिन्होंने डीकंस्ट्रक्शन पर अटैक किया कि ये इतनी इफ़ेक्टिव चीज़ नहीं है, ना ही इतनी फ्रूटफुल है किसी वर्क को जज करने के लिए। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को इग्नोर कर दिया कि जो डीकंस्ट्रक्शन का प्रोसेस है किसी भी हायरार्की को रिवर्स करने के लिए, जैसे जो ब्लैक है वो इन्फीरियर है, वाइट सुपीरियर है, तो इस प्रोसेस में वो इन चीज़ों को दिखाते हैं। तो ये चीज़ इन्होंने इग्नोर कर जो कर दी जो क्रिटिक्स थे उन्होंने, कि ये सिर्फ ना कि उसे रिवर्स कर रहा है बल्कि वो ये भी देख रहा है, वो प्रोसेस भी देख रहा है कि वो जो हायरार्की बनी है वो कैसे बनी है। आप एक एग्जांपल ले लीजिए कि ब्लैक और वाइट की जो हायरार्की चली आ रही है स्टार्टिंग से, कि जो ब्लैक है वो इन्फीरियर है और वो सिविलाइज नहीं है और वो जो वाइट है वो सुपीरियर है। तो जो कॉलोनाइजेशन हुआ था तो उसके पीछे ये मेंटालिटी थी कि जो वाइट है वो ब्लैक से सुपीरियर है। लेकिन जब डीकंस्ट्रक्शन की हम बात कर रहे हैं तो डीकंस्ट्रक्टिव की जो इन्होंने इन्वेस्टिगेट किया इस प्रोसेस को, तो ये बताता है कि ये जो पूरी आइडियोलॉजी है कि वाइट जो है वो सुपीरियर है ब्लैक के, ये पूरी ग्राउंडलेस है, इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है। तो इनका मेन पर्पस यही था कि इस चीज़ को देखा जाए कि कोई भी हायरार्की बनी है तो पहले हम उसे डीकंस्ट्रक्ट करें, उसके जड़ तक जाएं, हमें पता चले। किसी भी लिटरेचर के वर्क को डीकंस्ट्रक्ट करना, उससे कुछ ऐसा मीनिंग बाहर निकाल कर लाना जो कि दिखता नहीं है लेकिन उसमें कहीं ना कहीं छुपा होता है। तो ये काम था डीकंस्ट्रक्शन का। मैंने आपको बिल्डिंग का एग्जांपल दे दिया है। अब जो ये डीकंस्ट्रक्शन था इसे फॉर्मलिज्म के अगेंस्ट में और स्ट्रक्चरलिज्म के अगेंस्ट में देखा गया। स्ट्रक्चरलिज्म बोलते थे कि स्ट्रक्चरलिस्ट जो क्रिटिक और स्कॉलर्स थे कि एक फ़िक्स मीनिंग होता है। डीकंस्ट्रक्शन बोलता है कि कोई भी एक फ़िक्स मीनिंग, एक स्ट्रक्चर नहीं है, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हैं ज़रूरी नहीं है कि एक स्ट्रक्चर पर बेस करें। आगे उनके कुछ और इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं, जैसे कि उन्होंने लेक्चर दिया था जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी में 1966 में, structure sign and play in the discourse of human science, writing and difference. The most important thing is here, इन्होंने एक टर्म कॉइन आउट करी डिफरेंस, और यहाँ पर जो डिफरेंस है इसमें स्पेलिंग में थोड़ा सा चेंज है, R A N C E है। तो ये दो वर्ड्स को मिलाकर बना था, जैसे कि सेलिब्रिटीज़ में आपने देखा होगा कि वो शादी कर लेते हैं और उनके बच्चे का नाम उन दोनों के नाम को जोड़कर बनाया जाता है, और जैसे कि स्मोक और फोग, तो इन दोनों को मिलाकर बना स्मॉग। तो इस तरीके से ये दो वर्ड से बना है, दो वर्ड के कॉम्बिनेशन से बना है, एक है डिफ़र, एक है डेफर। डिफ़र मतलब होता है अलग अलग। इसमें इन्होंने कहा कि जो मीनिंग है ये इस डिफ़र की वजह से ही आती है। डिफ़र मतलब कि डिफरेंसेस, अलग होना किसी से। तो किसी भी टेक्स्ट में जो मतलब है, मीनिंग है, वो इसकी वजह से आता है, उसकी वजह से आता है कि जो उसमें कितने डिफरेंसेस हैं, जैसे कि I am a girl because I am not a boy, तो ये होता है डिफ़र। और एक है डेफर, तो डेफर होता है डिले। जैसे कि मैं बात करूँ एक मीनिंग, अगर आप कोई वर्ड देखते हैं, उसका कोई मीनिंग देखते हैं तो उसका कोई एक परमानेंट मीनिंग नहीं है। अगर आप एग्जांपल लें तो अगर आप डिक्शनरी में गॉड को सर्च करेंगे तो गॉड के भी दो या तीन मीनिंग्स निकल कर आएंगे, अलग-अलग सिनोनिम्स आएंगे, जैसे कि अलमाइटी आएगा या फिर डिवाइन आएगा। और अगर आप डिवाइन को या फिर अलमाइटी को पर्सनली सर्च करेंगे तो उसके और कई मीनिंग्स निकल कर आएंगे, चार पांच। फिर अगर आप उसको सर्च करें तो और चार पांच, मतलब कि कोई भी एक मीनिंग ऐसा फिक्स नहीं है जहाँ पर जाकर कोई भी चीज़, कोई भी सिग्निफायर है वो एक लास्ट सिग्निफाइड दे दे कि इसका मतलब वो होता है। इस यहाँ पर ऐसे बिल्कुल भी नहीं है, डिले होती रहती है चीज़ की, इसके बाद और, इसके बाद और। तो इस चीज़, इन दोनों को मिलाकर बना था डिफरेंस, जो इन्होंने टर्म कॉइन आउट करी थी। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप किसी टेक्स्ट में देखते हैं तो टेक्स्ट में ये कैसे वर्क करता है। टेक्स्ट में ऐसे वर्क करता है कि अगर आपने एक टेक्स्ट को पढ़ा, उसकी कुछ मीनिंग्स निकल कर आई, लेकिन वो परमानेंट मीनिंग नहीं है, क्योंकि अगर आप उसे दोबारा से पढ़ेंगे और पढ़ेंगे, उसमें कुछ नेगलेक्टेड कॉर्नर साइड्स को, फुट नोट्स को ध्यान में रखकर पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं मीनिंग बदलती जाएगी, बदलती जाएगी, और एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर हमें लगेगा कि इसकी कोई फिक्स मीनिंग हो ही नहीं सकती है, कोई परमानेंट मीनिंग नहीं हो सकती है। इन्होंने एक लाइन बोली थी, there is no outside text, कि ये सब कुछ टेक्स्ट के अंदर ही है, लेकिन बहुत सारे क्रिटिक्स ने इसे मिस इंटरप्रेट कर लिया और इसे बोला कि there is nothing in the text, पर उन्होंने ऐसा बोला नहीं था। उन्होंने कहा था कि there is no outside text, मतलब कि कुछ भी चीज़ें हैं, जितनी भी चीज़ें हैं वो टेक्स्ट के अंदर ही हैं, जैसे कि डिफ़र है, डेफर है, डिफरेंस है, मीनिंग है, ये सारी चीज़ें टेक्स्ट के अंदर होती हैं, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं होती है। आप जितना उसे पढ़ोगे आपको कहीं ना कहीं नेगलेक्टेड जो मीनिंग्स हैं, नेगलेक्टेड कॉर्नर साइड्स हैं, वो सब आपको पता चलती रहेंगी और एक नया मतलब आपको हर, हर बार पता चलेगा। अब कुछ लोग इसे निहिलिज्म से कनेक्ट करके जोड़ते हैं, क्योंकि निहिलिज्म का मतलब होता है that you don't believe in anything. तो उनका मानना था, जो कुछ लोग इसे क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, अटैक कर रहे थे डीकंस्ट्रक्शन को, तो उन्होंने इसे निहिलिज्म की जो टैग था निहिलिज्म का वो दे दिया कि ये भी निहिलिज्म की तरह वर्क करता है, बल्कि ऐसा नहीं है। डिकंस्ट्रक्शन इस चीज़ को बोलता है कि कोई एक फ़िक्स मीनिंग नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं बोलता कि उसमें कोई मीनिंग ही नहीं है, उसमें है, लेकिन बहुत सारे मीनिंग्स हो सकते हैं, कोई एक फ़िक्स मीनिंग नहीं होता है। तो I really hope that you like the video, and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.